गुड मॉर्णिंग क्लास नेट्स जो अपना एक्जाम्पल फर्स सेंड हो गया था आप एक्जाम्पल लूपर थ्री है कि एक्सप्रेस फोर की पावर माइस 3 अगर पावर विद बेस 2 मसलब यहां पर इसे 4 है बेस तो यहां पर आपके पास 2 तो जो भी आपको दे रखा है इसमें तो we have 4 हमारे पास देस में 4 है तो 4 को मुझे 2 की 2 में तोड़ना है 4 को लिए सकता हूं मैं 2 इन्टू 2 यानि 2 की पावर 2 तो ब्रैकेट मैंने किया कि जो 4 है इसके जिए कि मैं लिए 2 की पावर 2 और साथ में मैं पावर 3 अब आपके पास आगे a की पावर m की पावर जो इसका फिर्मुला होता है a की पावर m into n तो 2 की पावर 2 into minus 3 तो आपके पास अगे 2 into minus 3 minus 6 तो इसका असर क्या होगे 2 की पावर minus 6 तो next example number 4 है आपका वो आपको कहा रहा है कि simplify example number 4 वो कह रहा है simplify इसका first question आपको पूल रहा है 2 की पावर 5 divided by 2 की पावर 8 bracket में और इनकी भी पावर 5 into 2 की पावर minus 5 छीक है यह आपके पास question देखो divide में है base same है powers minus होचाएगी तो यह का 2 की पावर 5 minus 8 और 7 पावर चली है 5 into 2 की पावर minus 5 2 की पावर minus 5 5 minus 8 2 की पावर minus 3 ठीक है 5 minus 8 होग है minus 3 साथ में चली है power 5 into 2 की पावर minus 5 next इसमें वही फॉर्मुल लग है 2 की पावर m into 2 की पावर m की पावर n 2 की पावर m into n यानि-3 into 5 2 into minus 3 into 5 into 2 की पावर minus 5 आगे गिया तो यह तो होगा 2 की पावर minus 15 into 2 की पावर minus 5 अब देखो 2 की पावर minus 15 minus 5 यानि 2 की पावर minus 20 अब simplify करना तो पावर को बना लो positive तो पावर positive कैसे बनेगी base में क्या जाएगा 2 की पावर 20 जो उपर है उसको नीचरिया हो बस यह आपका simply जो है इसका answer अब इसका second question आपको बोल रहा है minus 4 की पावर 3 minus 4 की पावर minus 3 into 5 की पावर minus 3 इन्टू माइनस 5 की पावर minus 3 इन्टू माइनस 5 की पावर minus 3 इन्टू माइनस 5 की पावर minus 3 यह आपको पास question नहीं है अब देखो अब इसमें क्या होता है तो देखो base किसी का भी same नहीं है minus 4 है 5 इन्टू माइनस 5 है लेकिन पावर सेम है तो आपने पास इक प्रॉपर्टी थी कि अगर a की पावर m into b की पावर m हो तो इसको लिख सकता हूँ power same हो तो a into b की पावर m यह प्रॉपर्टी यहां पर लगेगी क्या लगेगी कि अगर minus 4 की पावर minus 3 5 की पावर minus 3 और minus 5 की पावर भी minus 3 तो इसको लिख सकता हूँ minus 4 into 5 into minus 5 और उसकी पावर minus 3 मुल्टीप्लाय किया देखो minus 1 to minus answer प्लस में आना है 4 5 are 20 20 into 500 तो आपके पास है 100 की पावर minus 3 सिंप्लिफाय करना है पावर को पॉसिटिव बना दो जो उपर हो नीचे आ जाएगा जो नीचे है वो उपर आ जाएगा तो 1 upon 100 की पावर 3 जो है वो इसका आंसर होगे सिंप्लिफाय करके अब इसीला थर्ड़ी कुछिन आपको बोल रहा है क्या बोल रहा है कि 1 upon 8 into 3 की पावर minus 3 1 upon 8 into 3 की पावर minus 3 देखो अब ऐसे कुछिन को सॉल्ट करने के लिए जो कोई आपको बता इसको भी आपके पावर में चेलते हो तो 2 की पावर में आएगा ठीक है ऐसे कुछिन को करने के लिए क्या अगरना है आपको देखो 1 upon 2 की पावर 3 आप लोगो ने क्यूब में जो आपके कुछिन आएका क्यूब एंट की पावर 3 इंटू इसको पावर को पॉसिटिव बनाया 1 upon 3 की पावर 3 होगे ही तो उपर से 1 से 1 multiply 1 into 1 upon 2 की पावर 3 into 3 की पावर 3 तो यह होई आपके पास आया 1 upon 6 की पावर 3 और 6 की पावर 3 से पढ़ा आपने 6 की पावर क्यूब आती है तो इसका आउसर की आगया 1 upon 216 तो यह इसका आउसर हो गया अब इसका इसका इस पोड कुछन आपको कह रहा है क्या कह रहा है इसका फोड कुछन जब कुछ भी निया अगर आप लोग पैटर्ण भी नहीं लगाओ ना केवल पावर को प्लस करतो ठीक है उसके बाद जो पावर 4 इंटू 5 upon 3 की पावर 4 पावर 4 देखो यह है –3 इंटू –3 इंटू –3 इंटू –3 इंटू –3 इंटू इसको करने का short method हो रहे है क्या है आगर मैं माइनस 3 को ऐसे लिख दूँ minus 1 into 3 की power 4 into 5 की power 4 upon 3 की power 4 दोने की power अलग अलग कर देखे हैं तो देखो ये A into B की power M आ रहा है तो इसको लिखता हूँ A की power M into B की power M into 5 की power 4 upon 3 की power 4 ये cancel हो गया अगर नंबर negative है और power आपके पास even नंबर है मिदर 2, 4, 6, 8 है तो इसका answer प्लस में आएगा और 5 की power 4 आपके पास होता है 625 यानि आपके पास answer आजएगा 625 इसका answer है ठीक है ये आपके पास example number 4 हो गया अगर आप इसको पुरे open करें करते हैं तब भी answer यही आता next example number 5 है वो बहुत ही important है और उसको समझना लोगर example number 5 आपको क्या बोल रहा है find m m की value find करनी है कि minus 3 की power m plus 1 into minus 3 की power 5 equals to minus 3 की power 7 ठीक है देखो ये आप equals to के पहले जो इधर आपके उसको LHS बोलते है equals to उसको RHS बोलते है तो आपको LHS को LHS में solve करना है RHS पहले से ही solved है तो जबो आपके पास है minus 3 की power m plus 1 into minus 3 की power 5 base same है powers क्या हो जाएगी multiply में तो add divide में तो minus लेगे है multiply में तो powers लेगी add तो आपके पास आगया minus 3 की power m plus 1 इसमें की add हो जाएगा इसकी power 5 equals to minus 3 की power 7 अब देखो ये हो गया minus 3 की power m plus 1 plus 5 6 equal to minus 3 3 power 7 अब आते हैं यहां पे बात देखो अगर मैं चाहूं तो मैं स rankings तो 2 पावर 3 2 की पावर 3 equal to 2 की पावर 3 यह लिच सकता हूं लेकिन का कभी मैं सिलिखता हूं 2 की पावर 3 equal to 2 की पावर 3 नहीं मैं इस स्तीज को कभी नहीं लिच सकता 2 की ये मुझे पता है equal नहीं होते है जब भी आपके पास इसे बोना है 2 की पावर 3 तो इगर भी क्या बोलेगा 2 की पावर 3 ठीक है मतलब अगर आपके पास ये same है और equals 2 में है तो powers भी क्या होनीची है equal होनीची है तभी तो equal आएंगे बागी ये same हो और पावर्स ये अलग अलग करते हो तो क्या कप इसको कर दो नहीं आसकते है कि ये 8 और współ वही चीज यहां पे यह ऐसे बोला है कि minus 3 की पावर m plus 6 जो है minus 3 की पावर 7 के equal है तो equal कर बो सकता है कि ये भी equal हो और ये भी equal हो ये तो आपको equal दे रखा है लेकिन यह equal नहीं ज़े रखा, तो मुझे पता है कि यह equal क्या होने चीए, होने चीए, जैसे यहाँ पे equal है, यहाँ पे भी equal है उस तरह से powers भी क्या होने चीए equal होनी चाहिए, तो आपको यह यहाँ पे एक line लिखनी पड़ेगी कि if base are same then powers should same, कि अगर base same है तो powers भी same होने चीए, अब देखो अगर मालों यहाँ पे आ रहा था 9 यहाँ पे आ रहा था 9, तो आपको इन 9 को भी 3 की power में change करना पता है तो अपने starting वाला example किया था लेकिन यहाँ पे आपड़ने इक्वाल दे रखा है तो कोई दिक्कल ही नहीं है ठीक है, तो आपके पता है अगर powers same है, base same है तो powers को same होने चीए यानि कि M plus 6 की वैल्यू M plus 6 equals to 7 के एकोलों चीए तो आपको M के लेकाली 6 को ले जाओ उधर है plus का, उधर जागी लेगा minus का, तो M की वैल्यू हो जाएगी 1 तो इस तरह से आपको आपकी जो exercise 12.1 है वो खतम गड़नी है बागी जो 12 chapter next class में अपना इस खतम हो जाएगा पूरा ही फिर next class में तो thank you class